वेलकम टू फ्री लर्ड उनिवर्सिटी आज हम बात करने वाले हैं बी इजी सी वन जिर्टू यूरोपियन क्लासिकल लिटरिचर के अंतरगत आने वाले प्लोट अस पोर्ट अफ गोल्ड के इंपार्टेंट कोस्टन्स के बारे में बी इजी सी वन जिर्टू यूरोपियन क्लासिकल लिटरिचर के सारे वीडियोज अपलोड होग चुके हैं और आज हम बात करने वाल है यूरूपियन क्लासिकल लिटरिचर के ब्लॉक 3 जो पोर्ट अफ गोल्ड है उसके सारे यूनिट वाइज जो आपके कोस्टन्स उसको देखेंगे बाकि अगर आप भी एजी सी वन जिर्टू यूरूपियन क्लासिकल लिटरिचर के प्रिवियस सर के कोस्टन में प्रचाते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्स्रे में जाकर देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्लॉटर स्पोर्ट अफ गोल्ड ब्लॉक 3 है उसके सारे कोस्टन्स कवर हो जाएंगे अगर आप इसका सारा जवाब दे सकते हैं जो भी कोस्टन्स आपको यहां बताए दिखाए जाएंगे तो आप समझ लिजए कि आपका जो स्लेबस है वो कंप्लीट हो जुका है ब्लॉक 3 का ओके तो पहला कोश्टन है एक्स्पें दा कनेक्स बेट्विन ग्रिक ड्रामा एंड डव्लप्मेंट आफ थेटर इन ड्रोम Q4. What do you understand by new comedy? Analyze its connections with the emergence of drama in Rome. Write a brief note on closing of the theatres and the end of the classical drama. Closing of theatres or classical drama का जो खातमा हुआ उसके उपर आपको brief note लिखना है. Q6. Discuss the role of larf familialis in Plotus Port of Gold. Q7. Analyze critically the play's assessment of the society and of its time. Q8. Does Port of Gold said light on the position of women in society? Give instance to substantiate your argument. Q9. Explain the structure of marriage in the play. ये आपका important question आप इसको जरा सा देख लिजेगा. Q10. How are the slaves presented in the Port of Gold? इसको भी आप ध्यान से देखिएगा. Q11. Critically comment on the position of women with respect to system of dowry within marriage. Dory अभी भी भारत समाज का बहुत अभी निस्सा है. तो हालांकि ये European Classical Literature में भी अच्छे से बताया गया है. तो इसके बारे में आपको जवाब पहले से पता हैं. लेकिन ये सब टॉपिक कवर कर लिजेगा क्योंकि इससे सवालात आ सकते हैं. प्रिवियस सेर के भी question paper में आपको इसके बारे में कुछ सवालात थे. Q12. How does Strobulus intervene in the plot of the play? Q13. Can Strobulus desire for freedom be fulfilled? Give reasons for your answer. Q13. Describe Fadria's position in the play. Q14. Comment on the ending of the play. ये जो play था आपका, Plotus के द्वारे लिखा गया pot of gold. उसका जो ending था उसके बारे में आपको जवाब देना है. Q15. Can you think of another ending to the play? If so, what would that be? Q16. Analyze the pot of gold as a fabula of platya. Q17. Analyze Uglis as an as-last or a spoiled sport in the play. Q18. What do you understand of the institutions of marriage and the system of dory in the pot of gold? Q19. Do you think Uglis is finally integrated in society? Give reasons for your answer. बाकि अगर आपको इसका PDF चाहिए तो हमारे Telegram चैनल पर upload है. अगर आपको जोइन आपको जोईन किया है हमारे. तो आपको जोईन करना चाहिए. वहाँ पर आपको बहुत सारी questions, updates, information मिलते हैं. बाकि आपके कोई सवाला थो. तो questions से लिटेड, assignment से लिटेड, examinations से लिटेड, result से लिटेड, कुछ भी है तो वहाँ पर आपको जवाब मिल जाता है, आपके community के बहुत सारे लोग वहाँ पर अल्रीड चुड़े वे हैं, तो यही सारी questions थे जिसे की हमने cover किया plotters port of gold, port of gold जो है plotters के द्वारा लिखा गया ह इसमें की unit 1 में roman comedy था, उसके बाद आपका port of gold part 1, part 2 और port of gold का critical perspective था, यही था BGC 102 के इस वीडियो में, इसमें हमने सारे unit के important questions को cover कर लिया, यह सारी question का जवाब अगर आपने बिना किताब को देखे दे दिया है, तो आप समझें आपका जो preparation है plotters port of gold का हो चुगा है, बाक इसर के question paper को as a example आप देख सकते हैं, तो और assignment में भी आपको उतना ही word limit दिया जाता है, तो आपका habit बन जाएगा, तो आप examination में आसानी से अगर 7800 word तक लिक देते हैं, जो भी आपको limits कहीं जाते हैं, तो आप अच्छा marks score कर सकते हैं, बाग कि आपके evaluator पर depend करता है कि वो कै आप अप लिएसर के question पर पचाहिए, तो link description में जाकर कर देख सकते हैं, और अगर आपको इसका PDF चाहिए, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर upload किया हुआ है, और इसक्रिप्शन में आपको telegram करने की मिल जाएगा, और बी यही जीएच English Awards का हमने revision video डाल तीया, crash course एक्छली ब पसंद है तो प्लीज डिसलाइक कीजिए और कमेंट सक्षिन में कमेंट कीजिए अगर कोई सवाल है तो थैंक्स फर वाचिंग